Hello my lovely baker, welcome back to my channel. तो आज फिर से आप लोगों के साथ cake की नया डिज़ाइन शेयर करने के लिए आ गया। तो I hope आज का cake वीडियो भी आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा। तो चलिए बिना स्किप किए लास्ट तक वीडियो को कंटिन्यू देखते रहे और चैनल पर नया हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए एंड पास का बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरे वीडियो के हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँचे आप लोग के पास। तो आज मुझे एक 1 पाउंड के chocolate cake की ऑर्डर मिला है। तो सबसे पहले मैंने चॉकलेट वाला स्पॉन्ज को cake टिन से निकाल के स्पॉन्ज के मैंने 3 लेयर काट लूँगी। तो अगर 3 लेयर नहीं काटेंगे तो हमारा परफेक्ट 1 पाउंड का वेट नहीं आएगा। तो इसलिए स्पॉन्ज को 3 लेयर में काटना आपको ज़रूरी होता है। तो सबसे पहले स्पॉन्ज की जो ऊपर वाला लेयर वो काट के हम लोग रख लिया, उसको बाद में यूज़ करेंगे। तो हमेशा ऊपर वाला स्पॉन्ज के लेयर को हम लोग काट के रख लेते हैं। वो घर का कुछ अगर बच्चा रहता है तो खा जाता है या फिर हम लोग फेंक देते हैं या फिर मतलब रख देते हैं, बाद में यूज़ कर लेते हैं कुछ भी चीज़ में। लेकिन आज मैं आप लोगों को दिखाऊंगी जो ऊपर वाला स्पॉन्ज के लेयर हम लोग फेंक देते हैं उसको कैसे यूज़ करना है, डेकोरेशन में कैसे यूज़ करना है, विदाउट वेस्ट करें कैसे उसको आप लोग को cake में यूज़ कर सकते हो वही दिखाऊंगी। तो सबसे पहले मैंने इधर स्पॉन्ज को काटने के बाद टर्न टेबल के ऊपर एक cake बोर्ड रखा, उसके ऊपर थोड़ा बहुत क्रीम देके स्पॉन्ज की फर्स्ट लेयर रखा हूँ। फिर मैंने अच्छी तरह से उसको सोक कर लिया। और सोक मैंने हमेशा नॉर्मल पानी से करती हूँ, ठंडा पानी से, लेकिन नॉर्मल चीनी पानी जो शुगर सिरप हम लोग बोलते हैं ना, तो उसी शुगर सिरप से नहीं करती हूँ, बस नॉर्मल पानी से ही करती हूँ, ठंडा पानी से। तो अच्छी तरह से स्पॉन्ज को सोक करने के बाद मैंने चॉकलेट वाला क्रीम दिया हूँ और चॉकलेट क्रीम बनाने के लिए मैंने क्रीम के साथ ढेर सारा चॉकलेट गनाश ऐड किया हूँ और फिर अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर लिया और उसको मैंने दे के फिर अच्छी तरह से स्प्रेड कर लिया। और फिर मैंने दिया हूँ चोको चिप्स। इसमें अगर चोको चिप्स, अगर chocolate cake में कुछ भी चोको चिप्स या फिर चॉकलेट गनाश आप लोग ऐड करते हो ना तो खाने का टेस्ट ही बदल जाता है, मतलब एकदम बढ़िया लगता है। अगर कुछ लोग ट्राई नहीं किए हो ना तो cake बनाने के टाइम आप लोग ट्राई करके देखना, चोको चिप्स ऐड करके देखना, बहुत ही बढ़िया वाला आपको रिजल्ट मिलने वाला है और customer को भी बहुत ही अच्छा लगेगा टेस्ट और आपके साथ ही मतलब customer बहुत अच्छा रिव्यू भी देगा और आपके पास से ही हमेशा cake लेने भी आएगा। तो इसलिए मैं बोलूँगी छोटा छोटा टिप्स और ट्रिक्स आपको फॉलो करते रहना है। अगर आप लोग होम बेकर हो और ऑर्डर लेना चाहते हो या फिर आप लोग चाहते हो कि आप लोगों के पास ही ऑर्डर आए हमेशा, तो इसलिए सेकंड मतलब एक customer अगर आपसे cake लिया तो दोबारा आपसे ही लेना है, मतलब दूसरे कोई जगह से cake लेना नहीं चाहिए। तो इसलिए तो सबसे पहले मैंने फर्स्ट लेयर के काम कंप्लीट करने के बाद मैंने स्पॉन्ज की सेकंड वाला लेयर को बिठाया। सेम स्टेप फॉलो करके मैंने सारी लेयर के काम कंप्लीट कर लिया और फिर थर्ड लेयर बिठाने के बाद मैंने अच्छी तरह से स्पॉन्ज को सोक कर लिया और थोड़ा बहुत क्रीम दे के cake की क्रम कटिंग कर लिया। और फिर मैंने व्हाइट वाला क्रीम से cake की आइसिंग कर लूँगी। तो आइसिंग करने के लिए मैंने पाइपिंग बैग में क्रीम को आज नहीं यूज़ किया हूँ, बस नॉर्मल पैलेट नाइफ की मदद से उठाया क्रीम को और cake के ऊपर पूरा फिल करते गया। और फिर मैंने अच्छी तरह से पहले प्लेन वाला जो मतलब सॉरी प्लेन वाला नहीं, पहले मैंने पैलेट नाइफ की मदद से स्प्रेड कर लिया। फिर मैंने साइड को जो प्लेन वाला स्क्रैपर मिलता है उसी के मदद से क्लीन कर लिया और ऊपर को मैंने हमेशा पैलेट नाइफ की मदद से क्लीन करती हूँ, तो आज भी मैंने ऊपर को पैलेट नाइफ की मदद से क्लीन कर लूँगी। और cake के आइसिंग परफेक्ट करने के बाद मैंने सबसे पहले cake बोर्ड को क्लीन कर लूँगी और इसको मैंने कुछ मिनट के लिए मतलब 5 से 7 मिनट के लिए फ्रिज में रख कर सेट कर लूँगी। और फिर मैंने फ्रिज से निकाल के इसके ऊपर ढेर सारा मैंने चॉकलेट गनाश मतलब डाला हूँ। फिर अच्छी तरह से मैंने स्प्रेड कर लिया। और आज वाला customer जिन्होंने मेरे से ये वाला cake की ऑर्डर किया है, उन्होंने पहले भी मेरे से सेम डिज़ाइन और सेम फ्लेवर की chocolate cake की ऑर्डर किए थे और उन्होंने फिर से मुझे इसी वाला cake को बनाने के लिए बोला। मैंने उनको बोला कि कुछ अलग सा डिज़ाइन कर दूँ क्या, लेकिन उन्होंने बोला कि नहीं, उस वाला डिज़ाइन बहुत ही अच्छा लगा हम लोगों को सबको, तो हम लोगों को उसी वाला डिज़ाइन चाहिए, तो आप उन्हीं वाला डिज़ाइन हम लोगों को बना के दीजिए। तो फिर मैंने बोला ओके, लेकिन मुझे तो आप लोगों के साथ कुछ हर रोज़ नया शेयर करना है, एक ही वीडियो तो बार बार आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर पाऊँगी मैं, तो इसलिए मैंने इस वाला cake में थोड़ा बहुत चेंजमेंट किया हूँ। तो अगर आप लोग उस वाला वीडियो देखे हो तो आप लोग कमेंट्स करके बताना कि क्या मैंने क्या क्या चेंज किया हूँ, मतलब उस वाला cake में और इस वाला cake में चेंजमेंट क्या क्या है, तो वो ज़रूर कमेंट्स करके बताना, कमेंट्स करना नहीं भूलिए। तो इधर मैंने चॉकलेट गनाश को स्प्रेड कर लिया और साइड में मुझे थोड़ा बहुत डिपिंग देना था और चॉकलेट गनाश थोड़ा बहुत ठीक हो गया, तो गनाश को मैंने दोबारा गर्म करके पतला नहीं किया हूँ, बस उसी कंसिस्टेंसी में मैंने अच्छी तरह से स्पून की मदद से मिक्स किया हूँ और उसको बस उठाया और cake की साइड साइड में थोड़ा बहुत डिपिंग दे दिया। तो आपको इस वाला काम जब गनाश की कंसिस्टेंसी सही रहे उसी टाइम पे कर लेना चाहिए, तो परफेक्ट होगा। तो फिर ऊपर मैंने N1 nozzle से 3 फ्लावर बनाया वाइट क्रीम से, और ये जो बॉल आप लोग देख रही हो ना, ये बॉल मैंने उसी वाला स्पॉन्ज से बनाया, जो स्पॉन्ज के ऊपर वाला लेयर हम लोग कट के रख लिए नहीं थे ना, उसको अच्छी से मैंने हाथों से मिक्स किया हूँ और उसके साथ मैंने चॉकलेट गनाश ऐड किया हूँ ढेर सारा। फिर अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद मैंने इधर बॉल जैसा बना लिया और उसी वाला बॉल को मैंने बनाने के बाद थोड़े देर के लिए फ्रिज में रख ली थी और तब तक मैंने एक एक की आइसिंग वगैरह, चॉकलेट गनाश स्प्रेड करना वगैरह ये सारी कर रही थी। तो 3 बॉल मैंने बनाया अच्छी तरह से और उसके ऊपर मैंने व्हाइट वाला क्रीम से लाइन टान लिया थोड़ा बहुत, तो ये देखने में बहुत ही सुंदर दिखता है। और ऊपर में मैंने गोल्डन कलर की सबसे जो छोटा वाला शुगर बॉल रहता है, स्प्रिंकल भी आप लोग बोल सकते हो, उसको मैंने थोड़ा बहुत डाल दिया cake के ऊपर में। और फिर मैंने एक किटकैट चॉकलेट को मिडिल बराबर 2 टुकड़े कर लिया और उसको मैंने cake के ऊपर में डाल दूंगी, तो दिखने में बहुत ही सुंदर दिखेगा। तो आज का डिज़ाइन कैसा लगा जरूर कमेंट्स करके बताना, कमेंट्स करना नहीं भूलिए। तो thank you for watching my video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।